Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो जैसा कि आपको पता है कि BPSC TRE 3 का फॉर्म तो भरा जा रहा है, बट अभी सभी जिलों से रिक्तियां आप सभी के सामने नहीं आई है कि किस ज़िले में कितनी रिक्तियां हैं और साथ में टोटल। कल केवल पूर्णिया जिला का जो है ज़िले वाइज सब्जेक्ट वाइज जो है केवल पूर्णिया का जो है वो आप सभी के सामने जो नोटिस आया था BPSC TRE 3 का, उसके बाद से अभी भी अड़तीस सैंतीस ज़िले बाकी हैं जहाँ से रोस्टर आना बाकी है। तो कब तक होगा, साथ में एग्जाम डेट से रिलेटेड अपडेट और फॉर्म भरने की तिथि भी आपकी आगे हो सकती है। उसके पहले ही मैं आपको बताना चाहूँगी कि जैसा कि आपको पता है कि ये मैंने आपको BPSC TRE 3 का जो है यहाँ पर बताया था कि किस तरीके से आप यहाँ पर प्लेलिस्ट में जाकर BPSC TRE 3 की सारी क्लासेस देख सकते हैं। तो जितने लोग भी तैयारी कर रहे हैं प्लीज़ अच्छे से इस क्लास को करो। और आज पाँच बजे जो है हम लोग एक घंटे का मॉक टेस्ट करने वाले हैं जो कि क्वेश्चंस अभी तक पूछे गए हैं, ठीक है। तो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगी। पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा सो that आपको अपडेट मिलता रहे। तो जैसा कि आपको पता है कि जो रजनीश कुमार जी के माध्यम से सारी चीज़ें सामने आती हैं और इन्होंने ही बताया था कि सक्षमता परीक्षा में पाँच बार मौके मिलेंगे, तीन बार ऑनलाइन और दो बार ऑफलाइन। बट BPSC TRE से रिलेटेड अभी तक कुछ भी चीज़ें सामने निकल कर नहीं आई हैं। वहीं पर मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगी कि शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के लिए जिले जिले में बनेंगे चालीस से अधिक केंद्र। और ये आया है मुजफ्फरपुर से कि बीपीएससी तीसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में चालीस से अधिक केंद्र बनेंगे। पच्चीस हज़ार अभ्यर्थियों के लिए केंद्र बनाने का जो है निर्देश दिया गया है और उनके लिए जो है सेंटर की सूची भी मांगी गई है। और इसके बाद से सारी संभावित तिथियों में कि हम इस संभाव मतलब एक तिथि भी सामने निकल कर आ रही है कि इस तारीख को एग्जाम हो सकता है, नौ मार्च, पंद्रह मार्च और सोलह मार्च, ठीक है। इसको परीक्षा आपका, क्योंकि वैसे भी पहले से सभी को पता है कि सात से पंद्रह मार्च के बीच में एग्जाम होगा, बट यहाँ पर तीन डेट निकल कर आ रही हैं। तो आप लोग अपनी जो है तैयारी इसके अकॉर्डिंग करना, क्योंकि पेपर कभी भी हो सकता है, ठीक है। डीओ ने कहा कि मार्च में कई अलग अलग परीक्षाएं, देखो ये पेपर आपका जल्दी होने का इसलिए है क्योंकि और भी बहुत सारी परीक्षाएं हैं जो कि मार्च में होनी है, तो इसीलिए ये लोग चाहते हैं कि नौ, पंद्रह, सोलह मार्च को जो है हम परीक्षा कर लें। और आपको पता है कि सेंटर उन्हीं स्कूलों को बनाया जाएगा जो कि होता ना जिस जहाँ पर नकल वगैरह का कभी ऐसा सुनने में ना आया हो। तो ये आपकी एक एग्ज़ाम डेट निकल कर आ रही है, तो आप अपना सोच लो, क्योंकि आज हमारा अठारह हो ही चुका है। मुश्किल से अगर देखा जाए तो इस महीने में हमारे पास, क्योंकि एक दो दिन कभी ऐसा होता है कि हम पढ़ाई नहीं कर पाते हैं, आठ से नौ दिन है और उसके बाद से आपका मार्च स्टार्ट हो जाएगा। केवल और केवल यही सोचने में लगा रहेगा कि कहाँ पे सेंटर जाएगा, किस तरीके से रिवीजन करना है। तो नौ, पंद्रह, सोलह मार्च को है, तो इसलिए आप सारी क्लासेस देखें जो मैं पाँच बजे कराती हूँ। बाकी ये तो मैंने आपको बताया ही है कि जो टी आर ई थ्री की जो रिक्तियाँ कल मैंने आपको दिखाया था, जो पूर्णिया से रिक्तियाँ आई हैं। और एक चीज़ और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगी, जो ये चीज़ें, ये वाली इन्फॉर्मेशन अभी जस्ट रजनीश कुमार जी के माध्यम से आपको पता ही है, आ, सारी चीज़ें ये BPSC TRE 3 की बताते हैं, अभी तक सही हुई है। और इन्होंने ही बताया है कि टी आर ई थ्री के अभ्यर्थी कल रात तक, क्योंकि आज संडे है, ठीक है, तो ये भी हो सकता है कि आज देर रात तक भी आपको देखने को मिल जाए, नहीं तो कल तो आपको देखने को मिलेगा ही। कोटिवार विषयवार रिक्तियां सामान्य प्रशासन विभाग से बीपीएससी को अभी सिर्फ माध्यमिक और उच्च माध्यमिक की रिक्तियां प्राप्त हुई हैं। देखो रोस्टर क्यों नहीं अभी तक जारी हुआ है, क्योंकि बीपीएससी के पास प्राथमिक का नहीं आया है, बस माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का आया है, ठीक है।
और रिक्तियां प्राप्त हुई हैं, ठीक है। तो जो भी रिक्तियां आई हैं कल तक सभी रिक्तियां प्राप्त होते ही बीपीएससी जो है नोटिस जारी कर देगा, नोटिस के साथ रोस्टर जारी करेगा, क्योंकि अभी तक बहुत सारे स्टूडेंट्स इसलिए फॉर्म नहीं भरे हैं, उन्हें पता ही नहीं है कि किसमें कितनी वैकेंसीज आएगी, तो इस वजह से भी फॉर्म भरने की डेट बढ़ाई जा सकती है। तो फॉर्म भरने की तिथि को भी बढ़ाया जा सकता है। रोस्टर में देरी की वजह से ज़्यादातर अभ्यर्थियों ने अब तक फॉर्म ही नहीं भरा है। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो वेट कर रहे हैं बीपीएससी के रोस्टर का। लेट फाइन के साथ वैसे 25 फरवरी तक फॉर्म भरा जा सकता है और कल आयोग में टीआरई थ्री को लेकर मीटिंग भी होनी है, ठीक है। तो आयोग के सदस्य इम्तियाज अहमद करेंगे, अधिकारियों के साथ बैठक चेयरमैन के प्रभार में है। तो यहाँ पर दो चीज़ें निकल कर आ रही हैं, एक तो आपके फॉर्म भरने की डेट आगे बढ़ेगी 25, वही एक से दो दिन का होगा, और कल जो है आपको रोस्टर देखने को मिलेगा कि किसमें विषयवार, जिलेवार, ठीक है, यहाँ पर आपको मैंने पहले ही बताया, ये देखिए कोटिवार, विषयवार, ये सारी चीज़ें कल आपको पता चलेगी। तो चलिए बस कल का वेट है और जो भी इन्फॉर्मेशन इनके माध्यम से बताई जाती है सारी चीज़ें सही होती हैं। और मार्च में आपका पेपर है, हंड्रेड परसेंट है, कंफर्म हो चुका है, जो कि मैंने यहाँ पर आपको बताया। बट अटैम्प्ट से रिलेटेड भी चीज़ें निकल कर आनी चाहिए। तो नौ, पंद्रह, सोलह मार्च को एग्ज़ाम्स हो सकते हैं, क्योंकि जो हमारे चेयरमैन सर थे अतुल प्रसाद जी, उन्होंने ही चीज़ें बताई थी कि सात से सत्रह मार्च के बीच में पेपर होगा। अब ये तीन डेट निकल कर आ रही हैं। तो चलो, जिसने फॉर्म नहीं भरा है फॉर्म भर लेना, क्योंकि कल तो वैसे भी रोस्टर क्लियर हो जाएगा और एग्ज़ाम की डेट आगे नहीं जा सकती है, आप भी जानते हैं। उसके बाद होली से पहले ही इनको पेपर कंप्लीट कराना है। तो ये इन्फॉर्मेशन थी। मिलते हैं पाँच बजे, पाँच बजे मॉक टेस्ट होना है, दूसरा हमारा बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। तो चलिए, thanks for watching.